हेई गाईज देशी सोनो अलावत और आज आपके लिए लेकर आया हूँ हरे कॉम्टिटिव एक्जाम के लिए मैथमेडिक्स की सबसे बैस बुक यकीन नहीं आ रहा होगा दोस्तों लेकिन इस वीडियो के बाद आप खुद बोलोगे कि भया इतना जबरदस कॉंटेंट इतन यूनिक इतनी सुल्जिवी मैथमेडिक्स की बुक हमने आज तक नहीं देखी देखे दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा पिछले अफ़ते वीडियो सेकसिस ने अपनी पहली एक साथ दो मैथमेडिक्स की बुक लॉंच करी थी और लगतार पांच दिन से ये दोनों बु यासे मैकसिमम कॉम्प्टिटिव एक्जाम एकस्पेंट्स इन दोनों बुक को सबसे ज़्यादा पसंद कर रहे हैं फड़फट पर्चेज करके जबर्दस लेविल की तयारी भी शुरू कर चुके हैं लेकिन दोस्तों फिर भी कुछ स्टुडेंट्स की कमेंड्स आ रहे है कि भी आइं दोनों mathematics की बुक का एक full review दीजिये कि कैसे इन बुक से preparation करने है, इन बुक की specification क्या है, आपने कैसे content को maintain किया है, किस type के questions दे रखे है, कैसे practice exercise है, formula कैसे दे रखे है, तो आज इस वीडियो में full review देने वाला हूँ दोनों ही बुक का तो यार सबसे पहले तो आप सभी को इतना प्यार देने के लिए इतना विश्वास दिखाने के लिए दिल से धन्यावाद करना चाहूंगा आज हम जहां पर भी है केवल आप लोगों की वज़े से हैं लेकिन दोस्तो हम भी आपको बैस्ट कोंटेंट प्रोवाइड कराने के लिए दिन रात मेहनत कर रहें और हमेशा करते रहेंगे तो चलिए दोस्तो एक बार इन दोनों बुक का एक डीप रिव्यू ले लेते हैं दोनों बुक्स आपको अंदर से दिखाऊँगा कि कैसी हमने आपको कॉंटेंट प्रोवाइड कराया है और कैसे ये दोनों बुक बाकी बुक से एकड़म डिफरेंट अलग है देखें दोस्तो पहली बुक जो हमारी है वो मैथमेटिस ब्रीफ है मतलब conceptual बुक है जिससे आप अपना mathematics का concept बहुत ज़्यादा strong कर सकते हो दूसरे जो बुक है वो है mathematics objective जिससे आप अपनी hardcore practice कर सकते हो जिसके अंदर chapter wise maximum objective questions दे रहे हैं और सभी questions previous year के questions है जो कि different different exam में सबसे ज़्यादा बात पुछे जा चुके है दोस्तों दोनोई book की सबसे बड़ी strength तो यह है कि दोनोई book हमारी bilingual है मतलब हिंदिय और इंग्लीज में questions आपको देखने को मिल जाएंगे दोनोई book हर एक competitive exam के लिए बहुत ज़्यादा useful है चाहे आपका SSC, CGL, CPOSI, CHSL, MTS, GD, Railway, Banking, SBI, IPPACE, UPSC, DILIPPACE, UPPACE DRD और DIT रिप्लैस भी, UPP रिप्लैस भी, या फिर किसी भी state का अधर एक्जाम है हर एक एक्जाम के लिए useful है हमने all over India में होने बाले सभी competitive exam को अच्छे से analyze किया तब जाके इन books को हमने design करना शुरू करा दोस्तो 2012 से लेकर 2018 तक final selection लेना तक मैंने competitive exam की तयारी करी है बहुत सारे notes मैंने मरा रखे थे जो मेरा हुद का experience था, notes वगर थे वो सारा content मैंने इनमें डाल दिया है और exams को analyze करने के बाद सभी previous year questions हमने maintain किया है जो brief book है इसमें आपको basic concept clear करने को देखने को मिल जाएगा arithmetic दे रखे हैं, सभी chapter advanced math भी आपको इसी book के अंदर मिल जाएगा smart trick दे रखे है, solution provide करा रखे हरे question का practice exercise भी दे रखे है brief वाली book के अंदर, objective वाली book के अंदर topic wise सभी questions covered है arithmetic, advanced math, previous year questions है, हरे question के answer के आपको देखने को मिल जाएगी तो चलिए friends, फट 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 बुक के अंदर हुशती है, देखते किस type का content बुक के अंदर दिया हुआ है तो भाई, सबसे पहले mathematics brief वाली book के बारे ही बात करते है तो यह इसका front page है, हरे competitive exam के लिए useful है, बता चुको हूँ पहली page के ओपर आपको index देखने को मिल जाएगा, ठीक है कौन-कौन से chapter है, सभी हाँ पर mention है, total 15 chapter है, arithmetic के सभी chapter है, advanced math भी इसके अंदर covered है देखें दोस्तो, index की तरीक से दे रखा है, किसी वी book में ऐसे नहीं मिलता जैसे कि पहला chapter हमारा number system का है तो भाई, page number 1 पर number system के basic formula आपको देखने को मिल जाएगे उसके बाद number system के questions की space से शुरू हो रहे हैं, वे भी हमने दी है उसके बाद number system chapter के questions के solution जो हैं, वो कि space पर है, number 3 पर है साथ ही जो work exercise या practice exercise की space पर है, number system की वो भी दे दिया है इन practice work exercise की answer की space के ओपर है, वो भी हमने दे दिया है तो मतलब एक ही page के ओपर सारा सबका solution है जिस space के ओपर आप जाना चाहते हो, index check करो, तुरंट उसी space के ओपर आप हो जाओ बाकी जो book होती है, उसमें केवल chapter के सामने कि space के ओपर है, वो दे देते है लेगे हमने एक एक चीज यहाँ पर दिया है, ताकि students का time बच चेके यह छोड़ी छोड़ी चीज है जो कि आपका time बचाती है, तो चलिए, अब देखे, यहाँ पर सारी chapter है arithmetic के देख लीजिए, number system से लेकर आपके, जो हमारे advanced math के arithmetic के average simplification, LCM, ACF, profit, low, simple compound interest, ratio, proportion सद है, advanced math के भी सद है सब कुछ है, तो चलिए, एक chapter खोलते हैं, advanced math के लिए लेते हैं, काफी सारो लोग पूछते रहते हैं, advanced math की problem रहती है, 118 page के ओपर है, mensuration इसके ओपर चलते हैं, देखे, उमीद करता हूँ आपको दिख रहा होगा, दूर से side कम दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी try करेगा, यह हमारा mensuration chapter number 12 है, हिंद English में है, सबसे पहले chapter शुरू होने से पहले, हमने इसके कुछ basic formula दे रखे हैं, ठीक है, यह ताकि आप note down कर सुका, आपको concept clear हो सके mensuration 2D के यह कुछ basic formula है, यह देख लिए अठी से आप learn कर सकते हैं, कौन-कौन से formula इस्तमाल होगे, सभी circle, rectangular, सब कुछ hemisphere, spare के, सभी rhombus वगरा के basic formula दे रखे हैं, उसके बाद 3D dimensional, 3D dimensional के सभी formula कौन वगरा, क्यूग वगरा, क्यूग वगरा, क्यूग वडिस, लेंडर के सब formula आपके, ठीक है, तो देखिए, सारे basic formula है, उसके बाद next page से, mensuration से related questions से start होगे, और यह question ऐसे वैसे नहीं है, यह आपके most repetitive questions है, जो के different competitive exam में सबसे ज़्यादा बार पूछे जा चुके यह सभी वो questions है, यह सभी वो questions है, जो के exam में बहुत बार पूछे जा चुके, और exam में आपको देखने को मिलेंगे directly questions इसी book से, ठीक है, questions खतम हुए, हर एक question का detail solution दे रखा है, short trick दे रखा है, question को ताकि आप कम से कम time में solve कर लो, ठीक है, यह देख लीजे, image, जिस solution में image की आपको बहुत ही अच्छे से समझाए हुआ है, बहुत मेहनत लगी है, solution वाले question खतम, उसके बाद mensuration chapter की practice yourself, यानि की hardcore practice करने के लिए work exercise है, कुछ और questions है, most repetitive questions है, जिनके उपर आपको खुद practice करने है, इनके solution नहीं है, इनके answer की है, इनके उपर आपको खुद practice करने है, ठीक ये strength है, बुक किसके बाद algebra शुरू हो जाता है, algebra के कुछ basic formula है, most repetitive questions आ रहे है algebra के, उसके बाद इन सभी questions के solution दे रखे है, उसके बाद work exercise आएंगी, जिनके answer की इदे रखे है, जिन questions को आपको खुद से solve करने है, ये वो question आगे, उनके answer क्या आ गई, तो ये है पुरा funda brief व रखे हैं, उसके बाद work exercise आएगी, practice exercise, जिससे आप hardcore practice कर सकते हो, तो ये तो केवल brief वाली book मैंने आपको दिखाई है, अभी तो objective वाली book दिखा रही है, और दोस्तों जो सबसे बड़ा plus point है ना हमारी books का, वो है कि ये most affordable है, all over India का हर एक type का student easily इनको afford कर पाएगा, easily purchase करके त कि student तक पहुँचाना है, हम भी बना सकते हैं इतनी मोटी book, लेकिन उसका कोई फाइदा नहीं है, time is waste होगा, हमने most selected content in book के अंदर डाला है, ठीक है, link में discussion box में provide करा रहा हूँ, online purchase करेंगा, flip card Amazon से आप purchase करके तयारी शुरू कर दीजे, क्योंकि all over India के maximum student के बास book मेरे साथ से पहुच चुकि है और लगातार जा रही है, क्योंकि number one trend कर रहा है, जो कि अपना पर बड़ी बात है, all product के अंदर flip card के, वर देखे कितने product है, देकिन हमारी book टोप पर चल रही है, तो यह आपका प्यारी तो है, आपका विश्वासी तो है, जो आप दिखा रही हो हमारे जब वर्दस performance निकाल के आओगे exam में, maximum questions directly in book के अंदर से आपको देखने को मिल जाएंगे, सबसे पहले brief वाली book के ओपर practice करिएगा, chapter wise concept strong करिएगा mathematics का, उसके बाद chapter wise maximum objective questions के ओपर practice करिएगा, फिर देखते आपको कौन disqualify करता है किसी भी exam में, के लिए बाकी preparation करने के कु chapters की detail मिल जाएंगी, कौन सा chapter कौन से page से start हो रहे है, उसकी practice exercise के questions कौन से page से start हो रहे है, साथी उन सभी questions की answer की कौन से page के ओपर दे रखे है, सारी detail दे रखे है, arithmetic के सभी chapter है, advanced math के सभी chapter है, तो चलिए कोई chapter खोलते हैं, जैसे कि हम खोलते हैं, भाई, average, आपको page नमर 19 पे दिया हुआ है, देखते हैं, तो भाई, यह हमारा average chapter है, इस book की सबसे बड़ी strength है, कि यहाँ पर chapter wise maximum objective questions दे रखे हैं, बहुत सारे objective questions मिलेंगे, और यह सभी questions previous year exam में पूछे जा चुके हैं, SSC के different exam में, railway के different exam में, यह सभी questions पूछे जा चुके हैं, DRU के exam में, यह सभी questions देखे हैं, तो देखे, जैसकी average है, chapter 4 है, कितने questions मिलेंगे, यहाँ से question 1 ही start हो रहा है, आप करते जाओगे, बहुत सारे questions दे रखे हैं, कोई यकीन नहीं करता कि यह इतनी पत्तिसी book में, इतने सारे questions कैसे maintain कर रखे हैं, और सभी questions by language है, हिंदी और इंग्लिस में सभी questions maintain है यह देखे, अभी तो सोई हुए हैं, बहुत questions दे रखे हैं, average ही आपको maximum questions मिल जाएंगे, यह देखे, अभी तक average ही चल रहा है, यह अभी तक average ही चल रहा है हमारा, 140, 150, और अभी तो, यह average ही हमारा अभी तक, 160, 165, यह देखे, यह हमारा average chapter खतम होता है, chapter से little answer की दे रखे किस question का answer क्या है, उसके बाद next chapter हमारा आजाएगा, percentage आजाएगा, इसके सभी question दे रखे, इससे भी आपको 200 question देखने को मिल जाएंगे, percentage से भी, तो यह strength है, objective वाली book की, इससे आप hardcore practice कर सकते हो, mathematics का concept clear करने के लिए, brief book आपके पास है, यह वाली जो book है, यह brief book है, concept clear करिए पहले इस book से, उसके बाद इस book से hardcore practice करिए, क्योंकि इसमें maximum objective question दे रखे हैं, तो दोनों book को एक साथ कोमो में भी आप ले सकते हो, एक साथ purchase करके, एक साथ preparation करेगा, results जादा जब बड़ दस्त आएंगे, clear है, तो भाई, दोनों book launch हो चुके, यह हैं इन books के plus point, most affordable है, इतनी affordable book आपको all over India के अंदर कहीं पर भी नहीं मिलेगी, उमीद करता हूँ पूरा review दे दिया, समझ चुके होंगे, कैसा हमने content maintain कर रख है, और questions की strength ही है, कि सभी questions previous year question है, ऐसे यह हमने question कोई भी उठा के रख दिया, सभी questions different different exam में, सबसे ज़्यादा बार पूछे जा चुके, SSC क सभी exams हमने बहुती deeply analyze करने के बाद, इन books के अंदर डाले हैं, तो आप questions के level के तो tension बिल्कुल मत लीजेगा, आपको एक level मिलेगा questions का, कि हाँ भाई, इस level के question सोल करने में मज़ा आता है, तब आपको बता चलेगा, तो चलिए भाई, दोनों book अवले बाल है, flip card के उपर शुरू कर दीजे, फटाफट purchase कर दीजे, fast delivery करने के हम पूरी पूर इसकोशिस कर रहे हैं, जैसी आप आज order place करते हो, तो एक दो दिन के अंदर ही आपके बास book पहुँचाएगा, आप अपनी तयारी शुरू कर दोगे, चाहे आपका SSC का कोई भी exam हो, railway का कोई भी exam हो, DRD या फिर किसी भी state level, police बगर का exam हो, इन books आप preparation कर सकते हो, निश्चिन्त आँख बंद करके, ये मेरी guarantee है, तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना है था, वीडियो पसंद आई हो, books पसंद आ रही हो, तो review, feedback जरूर दीजेगा, comment करके भी और जहां से भी आप purchase कर रहे ह तो चलिए, मिलते हैं आर अगली वीडियो में, वीडियो को लाइक करेगा, दोस्तों के साथ share करेगा, ताकि उनको पता चल जाए, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, मिलते हैं आर अगली वीडियो में, बहुत जलत अत्ता के लिए चाहिंद,